कई बार मेरे पास पेशेंट्स आते हैं जो कि बोलते हैं कि हमारी अक्कल दाढ़ निकल रही है, क्या उसे निकलवाना ज़रूरी है मुझे? तो अक्कल दाढ़ जो है वो आज के टाइम में एक वेस्टिजियल ऑर्गन की तरह ट्रीट किया जाता है, यानी कि एक फालतू ऑर्गन जो कि इस्तेमाल में नहीं आता। जैसे कि हमारा अपेंडिक्स है, जो कि अगर आपकी सर्जरी की जाती है, मान लीजिए पेट की सर्जरी की है तो अपेंडिक्स साथ में निकाल दिया जाता है। सेम केस होता जा रहा है विजडम टूथ के साथ, अक्ल दाढ़ के साथ। वो इसलिए क्योंकि हमारा जॉ जो है, वैसे जो अक्ल दाढ़ हमारी दी गई थी वो स्टार्टिंग में क्योंकि हमारी डाइट जो थी वो हार्ड थी, बहुत च्यू करने के लिए हमें प्रेशर चाहिए होता था, इसलिए तीन दाढ़ें दी दी गई हैं एक जगह पे। बट अब क्या है, हमारी डाइट धीरे धीरे करके सॉफ्ट होती जा रही है, तो उससे हमारी ना तो जबड़े की ग्रोथ होती है कि उसमें हमारी अक्ल दाढ़ जो है वो समा जाए, और ना ही उसकी अब हमें ज़रूरत है, इतनी दाढ़ की हमें ज़रूरत भी नहीं है। तो अक्ल दाढ़ को क्योंकि लास्ट में आती है तो जगह नहीं मिलती है यूजुअली कि वो अपने आप को ओरल कैविटी में एडजस्ट कर पाए। तो कभी टेढ़ी आ गई, कभी नीचे इम्पैक्टेड रह गई, कभी कुछ हो गया, तो वो यूजुअली दिक्कतें क्रिएट करने लग गई है। तो आजकल डेंटिस्ट इसी के लिए कहते हैं कि इसे निकलवा लीजिए, टाइम रहते निकलवा लीजिए, दर्द होने से पहले निकलवा लीजिए। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि एक्चुअली हमें निकलवानी चाहिए या नहीं निकलवानी चाहिए, या किन किन केसेस में हमें इसे निकलवा देनी चाहिए। Hello everyone, myself doctor Amita Agarwal. तो अक्ल दाढ़ जो है अगर आपको प्रॉब्लम कर रही है तो हमें निकालनी ही पड़ती है। प्रॉब्लम किस तरीके की से करेगी? देखिए, सबसे पहले तो जब भी अक्ल दाढ़ हमारी आती है तो वो पेन करती है, प्रेशर अप्लाई करती है ऊपर आने के लिए। अगर वो प्रेशर अप्लाई कर रही है तो हमें पता चलेगा, क्योंकि जिस एज में हमारी दाढ़ आती है, अक्ल दाढ़ आती है, उस एज तक हमारे गम्स वगैरह जो भी है वो हार्ड हो जाते हैं, ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं एज़ कम्पेयर टू चाइल्डहुड। तो इसलिए वो प्रेशर लगाने जब लगाती है तो पेन होता है। लेकिन अगर आपकी अक्ल दाढ़ सीधी आ रही है और खाली उसके ऊपर एक फ्लैप आ रहा है, खाली एक गम का मसूड़े का पीस आ रहा है, तो मसूड़ा जो है एक पॉकेट सा, एक अंदर की साइड एक पॉकेट सी बना देगा। इस पॉकेट में क्या होगा, आपका खाना फंसने लगेगा, जो कि वहाँ पे बैक्टीरिया ग्रो करके इन्फेक्शन करता है। तो उस केस में आपको पेन तो होगा, लेकिन उस केस में आपको अक्ल दाढ़ निकलवाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपकी दाढ़ जो है वो सही से प्रॉपरली सीधी आ रही है। धीरे धीरे करके वो फ्लैप जो है खुद ही ख़त्म हो जाएगा। नहीं होता है तो आप उस फ्लैप की कटिंग करवा सकते हैं, आपको पूरी दाढ़ निकलवाने की ज़रूरत नहीं है। बट इन केस अगर आपकी अक्ल दाढ़ टेढ़ी मेढ़ी कहीं और से निकल के आ रही है तो आपको उसे निकलवाने की ज़रूरत है। कई बार क्या होता है, अक्ल दाढ़ टेढ़ी होके आगे की साइड वाले दांत पे प्रेशर बनाने लगती है। उसे निकलवाना इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि वो जो है बीच में गैप बना के वहाँ पे खाना फूड डिसलॉजमेंट होने लगता है, जिसकी वजह से आगे वाला जो आपका दाढ़ है वो भी ख़राब होने लगती है। तो पीछे के साथ साथ पीछे वाली अक्ल दाढ़ तो आपकी टेढ़ी है ही है, आगे वाला दांत भी ख़राब होने लगता है। तो इसलिए कहा जाता है कि उसे निकलवा लीजिए। अगर वो गाल को इम्पिंज कर रही है, गाल की तरफ से आ रही है, तो भी बार बार आपका गाल जो है बात करने में या खाने में कटेगा, तो उस वाली दाढ़ को भी हमें निकलवाना पड़ता है। बट अगर आपकी दाढ़ हड्डी के अंदर ही है, ऊपर दिखाई ही नहीं दे रही है और नीचे जाके भी वो हल्का फुल्का कभी कभी प्रेशर लगा के पेन करती है, तो ऐसी दाढ़ों को भी हमें निकलवाना पड़ता है। अगर आप अब आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों, जब वो ऊपर आ ही नहीं रही है टेढ़ी करके और नीचे ही है तो हमें उसे क्यों निकलवाना है। नीचे जब भी हमारी दाढ़ रह जाती है तो कई बार वो इन्फेक्शन अंदर ही अंदर करने के चांसेस हो जाते हैं। दूसरी बात है कि उसमें नीचे सिस्ट बनने के चांसेस हो जाते हैं, एक रसौली सी बनने के चांस हो जाते हैं, जो कि आगे चल के आपको दिक्कत करेगी। स्टार्टिंग में उस समय नहीं पता चलेगा, लेकिन आगे चल के दिक्कत करेगी। तो इन केसेस में कहा जाता है कि अगर आपकी अक्कल दाढ़ जो है वो आ रही है टेढ़ी मेढ़ी या नहीं आ पा रही है तो उसे निकलवा लीजिए। लेकिन अगर आपकी अक्कल दाढ़ कोई प्रॉब्लम आपको नहीं दे रही है, बिल्कुल सीधी आ रही है, तो ऐसा नहीं है कि आपको उसे निकलवाना ज़रूरी है। बस अक्कल दाढ़ की आपको सफाई जो है मेंटेन अच्छे से करनी पड़ेगी, क्योंकि अक्कल दाढ़ जो है वो लास्ट में, सबसे लास्ट में निकलती है, तो वहाँ तक हमारा ब्रश जो है प्रॉपरली जाना चाहिए, वहाँ पे कोई भी खाना वाना नहीं फंसा होना चाहिए। तो जब भी खाना नहीं फंसेगा, आप प्रॉपरली ब्रश करेंगे तो वहाँ पे कीड़ा नहीं लगेगा। अक्कल दाढ़ की यूजुअली हम आर सी टी भी नहीं करते हैं, क्योंकि वो वेस्टिजियल ऑर्गन में ट्रीट करते हैं, तो हमें लगता है जब भी उसमें कीड़ा अगर लग गया है तो उसकी आर सी टी करने का कोई फ़ायदा नहीं है, उसे सीधे निकाल दीजिए क्योंकि वो किसी भी यूज़ में नहीं है। बट इन केस अगर आपके आगे वाला जो मोलर है, आगे वाली जो दाढ़ है वो ख़राब है, उसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो उस केसेस में अक्कल दाढ़ को हम नहीं छेड़ते हैं कि वो पीछे से या तो आगे खिसक जाएगा या फिर आपको थोड़ा बहुत हेल्प करेगा कि आप च्यू कर सकें। आपके पास एक से भले दो दाढ़ें हो जाएंगी जो कि आपको खाना च्यू करने में हेल्प करेंगी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किन किन केसेस में आपको अक्कल दाढ़ निकलवानी है और कौन कौन से ऐसे केस हैं जिसमें आप छोड़ सकते हैं, अपनी अक्कल दाढ़ नहीं निकलवानी है आपको तो नहीं मत निकलवाइए। तो अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है आपके मन में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी उसका रिप्लाई करने की। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।